नमस्कार, मैं हूं सुनील बॉबी और मैं आपको इस समय पटना गर्दनी बाग में हूं। यहां वार्ड सचिवों का अपने तीन सूत्री मांगों को लेकर धरना, अनिश्चितकालीन धरना जो शांतिपूर्ण तरीके से चल रहा है, लेकिन इनके मन में गुस्सा भी है मीडिया कर्मियों के प्रति। यानी कहना है इनका कि हमसे जो पूछ रहे हैं वह पदाधिकारियों से भी पूछिए ताकि कुछ जानकारी हमें भी मिल कर मिल पाए। क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम राजेश कुमार पड़ेगा, वार्ड सचिव संघ, पटना, बिहार।
यहाँ आप धरना कब से दे रहे हैं?
चौदह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस।
आपकी मुख्य मांग क्या है?
मुख्य मांग तीन है। पहले हम लोगों को वेतन दिया जाए और दूसरा में सरकारी कर्मी का दर्जा दिया जाए और तीसरा सरकारी अस्थायी किया जाए।
देखिए, यहाँ पर तीन मांगों को लेकर पंचायत के वार्ड सचिवों के द्वारा धरना दिया जा रहा है जो अनिश्चितकालीन है और ये धरना कब तक चलेगा यह कहा नहीं जा सकता, लेकिन शासन सत्ता पर यह निर्भर है कि इनकी धरना खत्म हो। लेकिन अचानक ये धरना पर क्यों बैठे हैं, जबकि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। कुछ माह पहले, कुछ दिन पहले ही इनके द्वारा यही गर्दनी बाग में शीतकालीन सत्र के दौरान धरना दिया गया था, जिसमें आश्वासन मिला था कि आप निश्चिंत होकर घर जाइए, आपके पक्ष में ही फैसला होगा। लेकिन रातों रात ऐसा क्या हो गया कि फिर यहाँ पर इनको पटना में आना पड़ा? क्या ऐसा हुआ?
सर सर लेटर निकाला गया हम लोग को विपक्ष में।
इनके द्वारा निकाला गया लेटर
ये पंचायती राज विभाग के द्वारा निकाला गया।
यानी पंचायती राज विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के द्वारा जो पत्र निकाला गया है।
जी, ये सब जिला अध्यक्ष को पत्र सौंप दिए हैं कि फिर से नया सिरे से सचिव का चुनाव किया जाए।
देखिए, कहाँ से आप हैं?
खगड़िया जिला से संजीवन कुमार।
देखिए, इनको हम बता देते हैं कि यह जो पत्र निकाला गया है पंचायती राज विभाग के डायरेक्टर डॉक्टर रंजीत कुमार सिंह के द्वारा निकाला गया है। उसमें जिलाधिकारी को यह आदेश दिया गया है कि आप अपने जिला के अंतर्गत जितने भी पंचायत हैं वहां को निर्देशित करें और निर्देशित करने के बाद में वार्ड क्रियान्वयन समिति और प्रबंधन समिति के गठन के साथ वार्ड सचिवों का चयन को लेकर ये इसमें दो अर्धी बात नजर आ रही है, लेकिन निश्चित तौर पर इस तरह के पत्र से आक्रोश बढ़ता ही बढ़ता है। तो निश्चित तौर पर क्या आपको लगता है मांग पूरी हो पाएगी?
हम देखिए तो
सरकार से कुछ कहना चाहिएगा?
कहना चाहेंगे वही जो सब आदमी को यहाँ पर ठंड में मर रहे हैं तो कम से कम कुछ तो होना चाहिए।
बिल्कुल, ठंड
पहला नंबर तो लेटर वापस कीजिए, हम लोग को स्वतः पुनः रखा जाए।
पहला बात है कि लेटर को वापस लिया जाए और उस लेटर जो नए लेटर जारी किया जाए उसमें कहा जाए कि जो पुराने वार्ड सचिव हैं उन्हीं को चयन प्रक्रिया हो, लेकिन उन्हीं को रखा जाए। क्या सर?
जी जी, हम लोग का यही कहना है जो मतलब अस्थाई किया जाए, मानदेय दिया जाए, सरकारी कर्मी का दर्जा दिया जाए।
क्या नाम हुआ आपका?
अखिलेश कुमार, मधेपुरा जिला सचिव संघ का सचिव हूँ।
मधेपुरा से हैं। और आप कहाँ से हैं?
हम भोजपुर जिला के वार्ड सचिव रविरंजन सिंह।
क्या नाम हुआ? इधर आ जाइए आप।
जी।
रविरंजन, तो आपकी जो मांग थी तो सरकार उस पर तो विचार कर रही थी, लेकिन अचानक रातों रात फिर आप धरना के प्लानिंग क्यों किए?
सर, सरकार तो आश्वासन बहुत पहले से ही देते आ रही है, लेकिन ये हमको लगता है कि ये सरकार तानाशाह सरकार है, निर्दयी सरकार है, जो हम लोग भूखे प्यासे आके यहाँ पे दिन रात ठंड में, इतनी ठंड में आंदोलन कर रहे हैं, लेकिन इसका कोई जवाब नहीं मिल रहा है।
कोई जवाब नहीं मिल रहा है। यानी कि देखिए, कल से इनका धरना शुरू हुआ था जो कि जदयू कार्यालय के समक्ष था, लेकिन वहां से भी इनको डरा धमकाकर भगाने का काम किया गया कि आपका धरना प्रदर्शन गर्दनी बाग में होता है, वहीं पर होता है। वहां से इनको खदेड़ दिया गया और यहाँ पर फिर आकर जमे हुए। कब तक जमे रहते हैं हम?
सरकार हमें लड़ाना चाहती है। फिर से वार्ड सचिव का चयन करने में जितना लड़ाई होगा इसका सारा जिम्मेवारी सरकार ले, ये भी स्पष्ट किया जाए, क्योंकि आम सभा में आम सभा में बहुत सारे पक्ष विपक्ष, बहुत सारे उम्मीदवार जो है खड़े होंगे, उसमें लड़ाई होगा, हम अपना हक नहीं जाने देंगे, हम भी लड़ेंगे।
यानी कि
तो इसका जिम्मेवारी ले।
यानी कि सरकार जो है हर वार्ड में, बिहार के हर वार्ड में एक नया लड़ाई शुरू करने जा रही है। यानी कि ये अपना भी पक्ष रखेंगे और जो वार्ड के चहेते होंगे उनका भी वहां पक्ष होगा। तो हर वार्ड में एक तरह से समझिए कि पक्ष विपक्ष दोनों रहेगा, लड़ाई छिड़ेगी। क्या यही ना कहना है?
बिल्कुल, बहुत बड़ी लड़ाई छिड़ेगी।
यानी कि गांवों में भी यह बात आ सकती है और बहुत कुछ हो सकता है। तो क्या कैसे फैलेगा?
आपसी विवाद फैल जाएगा सर, आपसी विवाद फैल जाएगा, फैलेगा। वार्ड पक्ष के आदमी खड़े होंगे, हम लोग पुराने सचिव, हम चार साल जो खटे हैं, हम लोग भी चाहेंगे कितना साल, चार साल प्रयास किए, कुछ न कुछ हम लोग आश्वासन यही था कि सात साल के लिए परमानेंट होगा, इसीलिए बाल बच्चा को छोड़कर जमीन जाल को त्याग करके माता पिता को उतना सही समय पर भोजन नहीं कर पाए दे सके और लगे रहे कि साठ साल अस्थाई हो जाएगा तो हम लोग चैन से राजनीति से दूर रहेंगे।
अस्थाई क्या होगा, इनको हटाने की पूरी प्लानिंग सरकार के द्वारा किया जा रहा है। लेकिन इनका कहना है कि सरकार के द्वारा यह जो द्वर्धी दो नीति अपनाई जा रही है, जो वार्ड सचिवों के साथ में धोखाधड़ी की गई है कि आप जाइए घर पर, आपके पक्ष में फैसला आएगा, वो धोखा हुआ है। इस धोखा से यह लड़ने के लिए फिर से गर्दनी बाग पहुंच चुके हैं। अब देखना यह होगा, वक्त बताएगा कि न्याय क्या होता है। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाजत। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।